आइफोन 15 प्रो या फिर आइफोन 15 प्रो मैक्स दोनों में से कौन समय हैंगा मसाला आपको खरीदना चाहिए लेट्स फाइंड आउट इन दिस वीडियो तो बिना टाइम वेस किये पढ़ते हैं वीडियो की तरफ शुरुआत करते हैं इनकी प्राइजिंग से आइफोन 15 प्रो एक लाग पैतिस जार में 128 GB ओफर करता है वहीं आइफोन 15 प्रो मैक्स एक लाग साथ हजार रुपए में 256 GB ओफर करता है चलो बात कर लेते हैं इनके डिजाइन एंड बिल्ड की दोनों फोन्स का जो डिजाइन ह ये एक्जेक्ली सेम है इनकी बिल्ड कॉलिटी में कोई भी डिफरेंस नहीं है सेम टाइटनियम फ्रेम मिलता है सेम बटन पोजिशनिंग मिल जाती है पीछे ग्लास बैक ग्लॉसी कैमरा मोड्यूल वही एक्शन बटन वही डाइनामिक आइलेंड वही टाइप सी पोर्ट यानकी सारी की सारी चीजें आपको एक्जेक्ली सेम मिल रही है यहाँ पे आपको डिफरेंस मिलेगा इन दोनों की साइज का आइफोन 15 प्रो 5.77 इंचेस हाइट 2.78 इंचेस विट और 8.3 mm थिक आता है जो कि 187 ग्राम का है वहीं 15 प्रो मैक्स 6.30 हाइट 3.02 इंचेस विट और 8.3 mm के साथ 221 ग्राम के वेट के साथ आता है यह दोनों ही फोन अपनी पुरानी जनरेशन ने की 14 प्रो और 14 प्रो मैक्स से 19 ग्राम हलके हो चुके हैं because of this titanium frame अब अगर मैं इन हैंट फील की बात करूं तो आइफोन 15 प्रो का इन हैंट फील बहुत ही जादा प्रीमियम ह इस वाले फोन को आप एक हाँ से नहीं यूज कर सकते हो आपको इसके control center को या फिर notification center को खोलने के लिए दोनों हाथों का यूज करना पड़ेगा इसी के साथ फोन काफी जादा वाइडर भी है तो आपको इस चीज का ध्यान अगना पड़ेगा अगर आप 15 प्रो मैक्स की जाते हो तो at least आपके decent size के हाथ होने चाहिए चोटे होंगे तो आप आप आइपड यूज कर रहा हो अभी आप एक difference और मिल जाता है जैसे कि आप सब को पता होगा इस बार का बैक पैनल वाला glass है इसको काफी जादा easy repair बना दिया है apple जिसके वाज़े से पीछे का जो glass है ब जो internal components हैं उनकी position को थोड़ा इदर उदर किया गया है जिसके वाज़े से आइफोन 15 pro max के बाद बहुत सारा area है और क्योंकि phone का size बहुत बड़ा है उसकी वाज़े से ये band test में बहुत जल्दी break हो गया था वही 15 pro काफी चोटा है जिसकी वाज़े से ये break नहीं हुआ तो definitely य हमेशा white titanium या फिर natural titanium खरीदना क्योंकि blue and black titanium में यहाँ पर आपको powder coating मिलती है जो कि बहुत ज़ल्दी scratches से भर सकती है चलो बात करते हैं इनके displays की इन दोनों के displays तो वैसे तो एकदम सेम है बस यहाँ पर आपको size का difference मिलता है iPhone 15 pro में 6.1 inches और iPhone 15 pro max मे 6.7 inches का display मिलता है ये एक L है also ये promotion display है यानि कि ये 1 hertz से लेके 120 hertz सक अपनी refresh rate को change कर सकता है साथ ही दोनों में always on का support भी मिल जाता है अब इनके sizes अलग-अलग होने के कारण यहाँ पे आपको pixel density भी अलग-अलग मिलती है 15 pro में 1179 by 2556 के pixels मिल जाते हैं जिसकी pixel density 461 ppi है वही 15 pro max में 1290 by 2796 के pixels मिल जाते है जिसकी pixel density 460 ppi है तो यहाँ पे display quality quality सब कुछ same है बस यहाँ पे sizes का difference है 6.1 inches के size पे आप इस notch को भी आराम से access कर सकते हो लेकिन वही 6.7 inches की बात करूं तो यहाँ पे notch भाई तो यहाँ से हो भी नहीं दा मतलब दो हातों की जरुद पड़ेगी इसका display पूरी तरीक से access करने क अब बात करें के chipset की तो यहाँ पे chipset पे कोई भी difference नहीं है दोनों में A17 Pro chipset मिलता है दोनों में same software hardware वगरा मिलता है आपको तो यहाँ पे कोई भी difference नहीं है जो performance इसमें मिलेगी same उसमें मिलेगी वो जो PS वाले games है वो आराम से आप दोनों इफोंस में खेल सकते हो अब द इसमें recommend करूंगा तब आपको iPhone 15 Pro Max की तरफ जाना चाहिए विकॉस तुरस जादा space मिलेगा आपको तो editing करने में काफी convenient होगा और अगर आप content watching काफी जादा करते हो तब मैं 15 Pro Max recommend करूंगा विकॉस content watching में बड़े display का मसा ही कुछ और होता है अलकि अगर आप सिफ content watching के लिए जिसकी वेज़े से ये काफी बड़ा phone feel होता है तो definitely अगर ये लेने का सोच रहो तो एक बार इसको experience करके जरूर देख लेना चलो बात कर लेते हैं इनकी batteries की iPhone 15 Pro में आपको मिलती है 3274 mAh की battery वही iPhone 15 Pro Max में मिलती है 4441 mAh की battery तो यहाँ आपे 1200 mAh की battery आपको जादा मिल रही iPhone 15 15 Pro Max में जो कि इसको one of the best battery backup provide करने वाला flagship phone बना देता है देखो iPhone 15 Pro अगर आप normal use करते हो तो आपको पूरे दिन का अच्छा खासा battery backup provide कर देगा वही अगर iPhone 15 Pro Max की बात करो तो यह आपको एक से डेड़ दिन का battery backup provide कर देगा जो कि भाई massive battery backup है यहाँ पे अगर मैं heavy usage की बात कर आ सकता है छे साड़े छे घंटे तक भी अब मैं आपको एक चीज बता देता हूं इन दोनों का जो battery backup है यह iPhone 14 Pro 14 Pro Max के जितना ही लगा मुझे जितनी भी हमने टेस्टिंग करी हमको वहां पर कोई reference नहीं feel हुआ तो अगर आपने iPhone 14 Pro या 14 Pro Max यूज किया है तो यह मान कि चलो 14 14 Pro से 15 Pro में आओगे तो सेम ही battery backup मिलेगा और 14 Pro से 15 Pro Max में जाओगे तो उतना ही battery backup मिलेगा जितना 14 Pro Max में मिलता था हलाकि यह बात मैं बता चुका हूं चलो छोड़ो चलो बात करते हैं इनके cameras की और इनके cameras आपको exactly same मिलते हैं इन में कोई भी difference नहीं है primary camera में या फिर ultra wide angle camera मे कोई भी difference नहीं है एक difference आपको मिलेगा इनके telephoto lens में जो भाई नया 5X lens इंटर्ड्यूस किया है आपल ने वो आपको सिर्फ iPhone 15 Pro Max में मिल रहा है iPhone 15 Pro में कोई भी 5X वाला lens नहीं है वहाँ पे आपको पुराना 3X वाला ही lens मिल रहा है तो definitely भाई इसने जो अलग से आप से पै तब ही आप कर पाओगे और जितनी भी modes हैं सारे के सारे exactly same है बाकी सारी चीज़े आपको output एक डम सेम मिल ले वाला है यहाँ पर आप देख सकते हो मैं कुछ इसके से अंपस दिखा देता हूं सिर्फ जब आप इसमें 5X में portrait लोगे या फर किसी भी चीज का zoom करके photo लोगे जब आपको यहाँ पर difference feel होगा 15 pro max 25x तक maximum zoom कर सकता है और iPhone 15 pro 15x तक कर सकता है बस यही एक difference मिलेगा बात की camera exactly same to same है कोई भी difference नहीं है चलो बात करते हैं कुछ other features की तो यहाँ पर other features पर आपको same to same मिलने कुछ भी फरक नहीं है दोनों में type c 3.2 मिल जाता है दोनों को यह कर सकते हो अपने airports को charge कर सकते हो cable के तुरू या फिर अपने android phone से इस वाले phone में charging ले भी सकते हो इसके लावा YouTube चिप दोनों में ही है crash detection satellite SSS दोनों में ही मिलता है वो अलग बात है कि इंडिया में है नहीं इसके लावा दोनों की charging speed भी आपको exactly same में ले वाली है कोई भी difference नह ले ले लेता है इसके लाव मैक से एकसे सरीज कर सकते हो दोनों में आपको face ID मिलता है touch ID नहीं मिलता अगर android सुआ रहे हो तो इस चीज का द्यान रखना चलो भाई यह फटावर से कर लेते हैं इनका sound test और देखते हैं कि इन दोनों के speakers में क्या differences है यह है iPhone 15 pro का sound यह है iPhone 15 pro Max क sound तो भाई हाँ size के इसाब से यह आपको sound भी वैसा ही provide कर रहा है मनलब कि आपको तगड़ एफोन के सबसे तगड़ा sound मिल रहा है सब्सक्राइब करें दोनों में से तो देखो अगर आपको एक चोटा फोन चाहिए अगर आपके हाँ चोटे है तो मैं स्क्रिटली रिकमेंड करूंगा iPhone 15 pro की तरफ जाओ वह बहुत आइडियल साइज है आपको कहीं से भी दिक्कत नहीं करने वाला ना वो जादा चोटा है ना जादा बड़ा है बैटरी बैकप भी वह आपको इनफ प्रोवाइड कर देगा अगर आपका हेवी उसेज नहीं है तो पूरी दिन तक आराम से आप इस फोन को यूज़ कर सकते हो और वह सारे फीचर गेमिंग एक्सपिरेंस और ओर उसेज एक्सपिरेंस को और भी जादा एन्हेंस कर देता है हाँ बस एक चीज़ का ध्यान रखना 15 प्रो थोड़ा सा जादा मजबूत हो जाता है ऐस कमपेर तो 15 प्रो मैक्स तो इस चीज़ को दिमाग में रखके ही अपना डिसीजन लेना बाकि अगर आपको 5X वाला कैमरा चाहिए कैमरा फोटोग्रफी भी करते हो और एडिशनल उस वाले लेन्स की जरूरत है तब आप जा सकते हो 15 प्रो मैक्स की तरफ तो गई देए था आज कमारे वीडियो आई होब भी वीडियो पसंद आगा होगा पसंद आए तो लाइक क जरूर दबात देना ताकि वीडियो से नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे तो मैं हम तामसे नेक्स जीनों में तब तक के लिए बाबाई